हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से खूबसूरत से चैनल में jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। सो, भाई we have started the topic that is nothing but chapter number 14, dual nature of radiation and matter. हम लोग ने ऑलरेडी उसके ऊपर एक लेक्चर अपलोड कर दिया है। हम लोग ने वहां पे ऑलरेडी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, हम लोग ने ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटल सेटअप, ऑब्जर्वेशन, सारी कहानी हम लोग ने वहां पे देख ली है। And that is the most important part of your chapter, क्योंकि पहला लेक्चर है, इंट्रोडक्शन है और वो काफी बड़ा लेक्चर बना था और बहुत बेहतरीन बना था। ओके, तो अगर अभी तक नहीं देखा है तो जाओ वो देखो। आज हम लोग लेक्चर नंबर 2 पे डिस्कशन करने वाले हैं। आज हम लोग आइंस्टाइन की कहानी देखेंगे, हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन देखेंगे, हम लोग wave particle duality of radiation देखेंगे और फोटो सेल देखेंगे। ओके, तो आज इतना टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। चलो, so let us start. So Einstein postulates. Okay, तो सबसे पहले थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या था? मान लो कि अगर ये कोई मेटल सरफेस है और यहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो अगर कोई हाई फ्रीक्वेंसी वेव, अगर हाई फ्रीक्वेंसी वेव इस मेटल सरफेस पे गिरता है, हाई फ्रीक्वेंसी वेव इस मेटल सरफेस पे गिरता है, तो यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। क्या बाहर निकलेंगे? यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, हाँ या ना? बराबर। This effect is called as photo electric effect. ये इफेक्ट क्या था? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट था। वहां पे हम लोग ने देखा था, वहां पे हम लोग ने कहानी देखा था कि भाई ये जो वेव है ये कहीं ना कहीं in the form of particles है। ओके, इसको कंक्लूड किया था हम लोग ने वो पूरे एक्सपेरिमेंट में, यस और नो। अब आइंस्टाइन ने उसको ही, वही एक्सपेरिमेंट को नजर करते ही कुछ पॉइंट्स बनाए थे, अपने कुछ पोस्टुलेट्स बनाए थे, वो हमको डिस्कस करना है। ओके, तो सबसे पहला कहानी क्या है कि भाई how much amount of energy that photon have, उसको नामकरण दिया गया फोटोन। अभी तक तो हमको सिर्फ वो एनर्जी पैकेट्स या फिर क्वांटा यही सब समझ में आ रहा था, उन्होंने एक बेहतरीन नाम दिया दैट इज फोटोन। ओके, तो रेडिएशन, जो तुम्हारा रेडिएशन है, जो रेडिएशन है इज अ कॉम्बिनेशन, ओके, एक तरह से कॉम्बिनेशन बोल सकते हो, combination of particle particle called as photon. उसको क्या बोला गया? फोटोन बोला गया। अब फोटोन कैसा पार्टिकल है भाई? फोटोन एक मासलेस पार्टिकल है। ओके, याद रखना, मासलेस पार्टिकल है ये, एंड न्यूट्रल, साथ में ये न्यूट्रल भी है।
ओके, ये एक मासलेस और न्यूट्रल पार्टिकल है, याद रखना। ओके, इसके मास की अगर बात करें तो भाई इसका बेसिकली मास डिफाइन नहीं है। ओके, इसका मास डिफाइन नहीं है क्योंकि जैसे ये मूव होना चालू करता है तो it same it gain some energy, और जब इसके पास एनर्जी आती है तो हो सकता है इसका मास जीरो ना हो। तो इसका मास बेसिकली डिफाइन नहीं है कि what will be the mass of the photon. हाँ, ऐसा बोला गया है कि अगर फोटोन रेस्ट पे हुआ, द रेस्ट मास, तो रेस्ट मास उसका जीरो है, याद रखना। Rest mass of photon, rest mass of photon is zero. Okay, and the moving mass is not defined. याद रखना मूविंग मास इसका डिफाइन नहीं है। ओके, कोई बोल रहा है मूव हो रहा है उसका मास जीरो है, ऐसा नहीं चलेगा। ओके, तो अपना डिफाइन ही नहीं, तो अपन लिखेंगे भाई the moving mass is not defined. हाँ, जो रेस्ट मास है वो डिफाइन है according to the Newtonian physics, तुम्हारा जो क्लासिक फिजिक्स है तो उससे वो डिफाइन है, बट ऑब्वियसली बात है कि जो मूविंग मास है वो डिफाइन नहीं है। क्लियर बात में आ रहा है? ये पॉइंट, ये पॉइंट मैं तुमको बता रहा हूं थोड़ा सा भाई आइंस्टाइन ने क्या क्या कहानी दी। अब उन्होंने बोला कि कितनी एनर्जी होगी उसके पास, the energy of that photon, तो energy of photon, energy of photon that is E is equals to H nu, इतनी एनर्जी उसके पास होगी, where, where H is Planck constant, where H is Planck constant and nu is the frequency of radiation, and nu is the frequency of the radiation. तो H क्या है तुम्हारा? H है तुम्हारा प्लैंक कांस्टेंट, जिसका वैल्यू तुमको पता होता है, that is 6.63 into ten raised to minus thirty four joule second. Okay, approximately यही होता है अगर हम लोग देखने जाएं, J का वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 6.63 into ten raised to minus thirty four joule second. Okay, and nu is the frequency of the radiation, मतलब तुम जो वेव यूज कर रहे हो वो वेव की जो रेडिएशन होगी, मतलब वो वेव की जो फ्रीक्वेंसी होगी, दैट इज योर न्यू। अब मुझे फ्रीक्वेंसी का एक और कहानी पता है कि भाई ये जो फोटोन है, photon always travel with a speed of light. ये हमेशा किससे ट्रैवल करेंगे? ये हमेशा ट्रैवल करेंगे with a speed of light. अगर ये स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल करने वाले हैं तो जाहिर सी बात है कि इस फ्रीक्वेंसी को एक और फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है, यस और नो। इसको थोड़ा सा साइड में ले लेते हैं।
ओके, तो अगर मैं इसको देखने जाऊं कि भाई जो फोटोन है that travel with the speed of light, photon travel with speed of light, with speed of light, okay, photon travel with the speed of light मतलब वो सी से ट्रैवल करेगा। जनरली जो स्पीड ऑफ लाइट होता है वो सी होता है। तो अगर एक फोटोन सी के स्पीड से ट्रैवल कर रहा है, एक फोटोन अगर सी के स्पीड से ट्रैवल कर रहा है तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी भाई, सी इज इक्वल्स टू हम लोग ने पढ़ा है that is frequency into wavelength, आया ना। स्पीड क्या ही होता है, स्पीड होता है तुम्हारा फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ। तो यहां से फ्रीक्वेंसी क्या मिलेगा, यहां से फ्रीक्वेंसी मिलेगा मेरे को that is C divide by lambda. Generally हम लोग हम लोग को हैबिट होता है फ्रीक्वेंसी एन से लिखने का, बट यहाँ पे फ्रीक्वेंसी न्यू से डिफाइन करते हैं। ओके, तो ये तुम्हारी फ्रीक्वेंसी हो गई, तो फ्रीक्वेंसी सी बाय लैम्बडा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मैं लिख सकता हूं ना, तो एनर्जी का एक और फॉर्मूला मिलेगा मेरे को that is H C by lambda. Okay, मतलब जितना ज्यादा फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा एनर्जी, जितना छोटा वेवलेंथ उतना ज्यादा एनर्जी। मतलब जनरली देखने जाओ तो गामा, गामा की फ्रीक्वेंसी बहुत बड़ी है बट वेवलेंथ बहुत छोटी है, तो वो हाई एनर्जी हो गई। एक्सरे, भाई एक्सरे तुम्हारे पास फ्रीक्वेंसी बड़ी है बट वेवलेंथ छोटी है, तो जितनी छोटी वेवलेंथ उतना ज्यादा एनर्जी, या फिर ऐसे बोल लो कि जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा एनर्जी। इतना एनर्जी से वो जो फोटोन है वो हिट करेगा, किसको हिट करेगा, उस इलेक्ट्रॉन को, उस मेटल सरफेस पे हिट करेगा, तो वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। क्या होगा, वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। बात समझ में आ रहा है yes और no? And that effect is called as photoelectric effect, that effect is called as photoelectric effect. Okay, अब यहां पे कहानी बनती है कि भाई कितने एनर्जी से वो बाहर निकलेगा, that is what is the maximum kinetic energy of that photon. Okay, so maximum kinetic energy, maximum kinetic energy, maximum kinetic energy of photon, maximum kinetic energy of the photon, कितने एनर्जी से वो बाहर निकलेगा। तो जरा सोचो कि अगर ये मेटल सरफेस है, ये एक मेटल सरफेस है, अब मुझे पता है कि भाई हर एक मेटल के पास अपना खुद का एक वर्क फंक्शन होता है। ओके, उसका अपना खुद का एक वर्क फंक्शन है, उसको इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए खुद का एक एनर्जी है, मिनिमम एनर्जी का रिक्वायरमेंट है, जो कि ऑलरेडी हम लोग ने यहाँ पे देखा था, अगर तुमको याद होगा तो। वर्क फंक्शन की हम लोग ने कहानी देखी थी भाई, what is work function, the minimum energy required for the electron to emit from the metal surface, yes और नो। तो भाई उसका खुद का एक रिक्वायरमेंट, तो मान लो मेरे पास एक मेटल है जिसका वर्क फंक्शन फाई नॉट है, क्या है, फाई नॉट। अब मान लो मैंने एक एनर्जी दिया, यहां पे मैंने एक वेव, यहां पे मैंने एक रेडिएशन दिया, जिसके पास एनर्जी कितना है, जिसके पास एनर्जी है that is H nu, जिसके पास एनर्जी कितना है एच न्यू। तो क्या होगा भाई, उस एच न्यू से एनर्जी वो इलेक्ट्रॉन लेगा, उसमें से फाई not energy अपने पास रखेगा और कुछ एनर्जी से वो बाहर निकलेगा। तो जिस एनर्जी से वो बाहर निकलेगा वो होगा तुम्हारा काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। मतलब भाई सबसे मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से वो बाहर निकलेगा। तो के ई मैक्स तुम लोग क्या बोल सकते हो, के ई मैक्स तुम लोग बोल सकते हो, के ई मैक्स तुम्हारा बराबर होगा that is energy minus phi naught, that is kinetic energy maximum is equals to energy minus phi naught. Yes और नो? क्लियर बात समझ आ रही है? यस और नो? अब ये एनर्जी के जगह हम लोग ये चीज भी लिख सकते हैं, that is K E max is equals to H nu minus phi naught, और इसी को तुम्हारा बोला गया फोटो, तुम्हारा ये photo electric effect, photo electric equation, photo electric equation, जिसके लिए बहुत प्रसिद्ध हुआ ये इक्वेशन। आइंस्टाइन को इसके लिए ये मिला, नोबेल पुरस्कार भी मिला गया यही इक्वेशन के लिए। ओके, तो यही कहानी है कि भाई अगर अगर तुम एनर्जी दोगे, मान लो कि यहाँ पे एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं, लेट्स से एक मेटल प्लेट है, इस मेटल प्लेट का वर्क फंक्शन लेट्स से 1.5 है, कितना 1.5 ईवी, लेट्स से 1.5 ईवी है इसका वर्क फंक्शन। ओके, अब तुमने यहाँ पे कुछ एनर्जी दी इसको, लेट्स से तुम्हारा जो एनर्जी है वो 10 ईवी है, लेट्स से तुम्हारा तुमने जो एनर्जी दी वो 10 ईवी से दी, तो हो सकता है हो सकता है ये 10 ईवी का एनर्जी ले, बराबर, उसमें से भाई वर्क फंक्शन माइनस करे, और हो सकता है वो 8.5 से बाहर निकले, बराबर, हो सकता है वो 8.5 से बाहर हो। अब ऐसा भी हो सकता है वो 10 ईवी का एनर्जी तुम दिए, तुमने जो 10 ईवी दिया उसमें से 1.5 तो चला गया वर्क फंक्शन में। अब हो सकता है ना जब वो बाहर निकल रहा था तो बाहर निकलते टाइम वो दूसरे इलेक्ट्रॉन से या फिर दूसरे पार्टिकल से कोलाइड हो रहा था, और कोलाइड हो रहा था तो वहां पे भी कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी लॉस हो रही थी, सुनो, कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी लॉस हो रही थी, तो लेस से लॉस करके भी वो बाहर निकला 7.5 ईवी से, यस और नो। अब मान लो तुमने 10 ईवी का 10 ईवी का तुमने एनर्जी दिया, 1.5 ईवी चला गया उसके वर्क फंक्शन में, और मान लो 8.5 चला गया उसको आजू बाजू टकराने में, आजू बाजू टकराया तो उसकी एनर्जी वहां पे आजू बाजू टकराने में उसकी एनर्जी लॉस हो गई, ऐसा मान लेते हैं, कंसीडर कर लेते हैं। तो भाई उसके पास तो कुछ एनर्जी नहीं बची, मतलब वो बाहर निकल ही नहीं पाएगा। तो ऐसा जरूरी नहीं होता कि तुमने एनर्जी दी तो हर बार वो निकलना ही निकलना है, मतलब हर बार बाहर आना ही आना है, ना ना ना, तुम जितना ज्यादा एनर्जी दोगे इलेक्ट्रॉन के बाहर निकलने की उतना ज्यादा पॉसिबिलिटीज बढ़ेंगी।
ये नहीं कि हर बार निकले वो, ना ना ना, उसकी पॉसिबिलिटीज ज्यादा बढ़ेंगी। जैसे मान लो कि अगर वर्क फंक्शन 1.5 है और मैं 2 दूं, 2 ईवी का एनर्जी दूं, तो हो सकता है वो निकले, हो सकता है वो ना निकले। अब जैसे जैसे मैं अपनी एनर्जी बढ़ाते जाऊंगा, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, तो उसके निकलने की पॉसिबिलिटीज ज्यादा बढ़ते जाएंगी। तो अगर मैं 10 जूल का, 10 ईवी का एनर्जी दे रहा हूं तो मैं गारंटी थोड़ा रहूंगा, श्योर रहूंगा कि भाई कुछ ना कुछ तो इलेक्ट्रॉन उसमें से निकलेगा। बट अगर मैं 2 ईवी का एनर्जी दे रहा हूं तो मैं उसमें से श्योर नहीं रहूंगा, क्योंकि भाई 1 पॉइंट तो उसका वर्क फंक्शन ही है, तो हो सकता है वो 0.5 से निकलेगा, हो सकता है वो नहीं निकले, थोड़ा बहुत लॉस हो जाए, या सोनो यहां वहां टकरा जाए। बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही है? सोनो ओके। तो यही कहानी है कि इसीलिए हम लोग काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम डिफाइन करते हैं। वो मैक्सिमम कितने से निकलेगा भाई, जितना एनर्जी तुमने प्रोवाइड किया है माइनस वर्क फंक्शन, ये उसकी मैक्सिमम कहानी है। इससे कम तो निकल सकता है, बट इससे ज्यादा और एनर्जी से वो निकल नहीं सकता। मतलब तुम ये नहीं बोल सकते कि अगर वो 10 ईवी से गया है तो वो बाहर भी वो 10 ईवी से आए, ना ना ना, हो ही नहीं सकता ये। उसमें से तेरा कम से कम वर्क फंक्शन तो माइनस होगा, कम से कम। अगर मैं कोई और लॉस निग्लेक्ट कर दूं, बाकी सारे लॉस निग्लेक्ट कर दूं, तो कम से कम उसमें वर्क फंक्शन तो माइनस होगा ही होगा। ओके क्लियर। तो what is kinetic energy maximum, that is E minus phi naught, and E की जगह हम लोग लिख सकते हैं एच न्यू। बात समझ आ रही है एवरीवन? पक्का समझ में आया what is your photo electric equation? Okay, अब जो भी पोस्टुलेट्स uh, ये दिया है किसने, आइंस्टाइन uh, ने दिया है, वो सारी कहानी हम लोग ने ऑलरेडी ऑब्जर्वेशन में डिस्कस कर ली है, सारी कहानी कि भाई एक मिनिमम अमाउंट ऑफ फ्रीक्वेंसी होना चाहिए जिसको हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। ओके, उसके बाद तुम्हारा इंटेंसिटी है जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा तुम्हारे फोटो करंट से। ये सारी कहानी, ये सारी कहानी हम लोग ने डिस्कस कर ली। ओके, तो आइंस्टाइन ने भी वही कहानी, वही कहानी दी थी, आइंस्टाइन ने भी वही कहानी दी थी, उस मतलब बेसिकली वही एक्सपेरिमेंट से उन्होंने कंक्लूड किया है। ओके, तो कुछ अलग बात नहीं हम लोग देखने वाले, वही सारी चीजें हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। हाँ, इक्वेशंस जो हैं वो इक्वेशंस अलग करेंगे हम लोग। ओके, चलो एक और कहानी की बात करते हैं। मान लो स्टॉपिंग पोटेंशियल, तो let's say stopping potential, let's say stopping potential V naught. मान लो कि जितना ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से निकल रहा है, मान लो यहां से जितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं तुम्हारे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम से, मतलब के ई मैक्स से। अब के ई मैक्स से निकल रहे हैं, अब मान लो कि यहां पे मैं एनर्जी बढ़ाए जा रहा हूं, बढ़ाए जा रहा हूं, पोटेंशियल बढ़ाए जा रहा हूं, यहां पे पोटेंशियल बढ़ाए जा रहा हूं, पोटेंशियल, नेगेटिव पोटेंशियल बढ़ाए जा रहा हूं। अब इतना नेगेटिव पोटेंशियल बढ़ा देता हूं कि वो काइनेटिक एनर्जी के जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है उसके बराबर हो जाते हैं। तो अगर मैं इतना पोटेंशियल बढ़ा दूंगा, इतना पोटेंशियल बढ़ा दूंगा कि मेरा जो के ई मैक्स है वो बराबर हो जाए ई वी नॉट के, ओके, मतलब मेरा जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो बराबर हो जाएगा उसके, वो, वो स्टॉपिंग पोटेंशियल से जो एनर्जी बन रही है वो बराबर हो जाएगा उस काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम से। तो कहीं ना कहीं, तो कहीं ना कहीं ये चीज हो जाएगा कि भाई यहां से मैं we not calculate कर सकता हूं। देखो के ई मैक्स का मेरे पास फॉर्मूला है।
K max is nothing but H nu minus phi naught. तो कहीं ना कहीं के मैक्स की जगह मैं ई वी नॉट डाल सकता हूं। ई वी नॉट डाला, यहां पे आ जाएगा H nu minus phi naught, यहां से ई नीचे भेज दो तो we not क्या मिलेगा, that is H nu minus phi naught divide by E. यहां से मैं कैलकुलेट कर सकता हूं स्टॉपिंग पोटेंशियल, यहां से मैं कैलकुलेट कर सकता हूं स्टॉपिंग पोटेंशियल। एच मुझको पता होगा, न्यू मुझको पता होगा, भाई फ्रीक्वेंसी मेरे को पता होगा कि मैं कौन सा वेव इस्तेमाल कर रहा हूं, तो फ्रीक्वेंसी मेरे को पता होगा, मेरे को उस मेटल का ये पता होगा, क्या बोलते हैं, वर्क फंक्शन पता होगा, ई का value that is charge of electron वो भी मेरे को पता होगा। तो अगर ये सारी कहानी मेरे को पता है तो वहां से मैं अगर we not का वैल्यू पता करूं तो मुझे समझ में आ जाएगा कि भाई इतना स्टॉपिंग पोटेंशियल मेरे को देना पड़ेगा कि वहां से कोई भी इलेक्ट्रॉन ना निकले। तो इतना स्टॉपिंग पोटेंशियल मेरे को देना पड़ेगा कि भाई वहां से कोई भी इलेक्ट्रॉन ना निकले। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का समझ में आया कि ये स्टॉपिंग पोटेंशियल का इक्वेशन कहां पे आया? आज हम लोग सारे इक्वेशन का डिस्कशन करेंगे। ओके चलो, इसके आगे भी आइंस्टाइन ने बहुत सारी चीजें कंसिडर की, उन्होंने भी सेम कहानी बताई कि भाई जो तुम्हारा इलेक्ट्रॉन है निकलने का जो प्रोसेस है वो बहुत इंस्टेंटेनियस है। इंस्टेंटेनियस मतलब भाई ऐसे इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, it is not time consuming, it is not a time. जैसे ही वो फोटोन उस मटेरियल पे गिर रहा है, उस मेटल प्लेट पे गिर रहा है, वो फोटोन की एनर्जी कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब कर रहा है, और वो इलेक्ट्रॉन फटाक से बाहर आ जा रहा है, मतलब वहां पे फोटोन गायब हो जा रहा है ऐसा। तो एक मिनट, मतलब यहां पे उन्होंने बताया कि भाई फोटोन को प्रोड्यूस और डिस्ट्रॉय किया जा सकता है ऐसा। मतलब एक एग्जांपल के तौर पे समझने की कोशिश करो, मतलब लाइट है, अभी लाइट तुमने बंद किया है, लाइट बंद किया मतलब उस ट्यूबलाइट से एक भी फोटोन बाहर नहीं आ रहे। अब जैसे ही तुमने लाइट चालू किया तो तुम्हारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी फोटोन में कन्वर्ट हो जाएगा और फोटोन भाई तुमको मिलना चालू हो जाएगा। ये जो लाइट है ये फोटोन ही तो है, ये तुम्हारा फोटोन है, यस और नो। तो ये कहानी भी उन्होंने समझाई, बहुत सारी कहानी समझाई है। अगेन थियरी है, तुम एक बार जब रीड करोगे तो तुमको कहानी समझ में आएगी हाँ ऐसा ऐसा हो रहा है। ओके, तो जो भी हम लोग ने ऑब्जर्वेशन में देखा है, जो भी हम लोग ने इसके पहले ऑब्जर्वेशन में देखा है, वो सारी कहानी इन्होंने समझाई है और वो ऑलरेडी हम लोग ने समझ लिया। Okay, next next is wave particle duality of radiation. तो यहां पे कंक्लूड होता है, एक साइंटिस्ट हैं that is called as Compton, Compton ये साइंटिस्ट हैं। ओके, तो कॉम्पटन ने क्या किया भाई, कॉम्पटन ने एक एक्सरे का एक्सपेरिमेंट किया। यहाँ पे एक्सरे का एक्सपेरिमेंट कर रहे थे वो। तो इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने कंफर्म किया कि भाई स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, और वो स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन तभी पॉसिबल है जब लाइट के पास क्या हो, वेव नेचर हो। ओके, तो scattering scattering of electron Scattering of electron is only possible, is only possible when radiation, radiation बोले तो लाइट, when radiation मतलब लाइट हैज पार्टिकल नेचर। उसके पास कैसा नेचर होना चाहिए? पार्टिकल नेचर होना चाहिए। ये पहली बात। मतलब scattering of electron is only possible when radiation has particle nature. मतलब उन्होंने बोल दिया कि भाई लाइट के पास पार्टिकल नेचर होना चाहिए। अब एक और कहानी है, हम लोग ने वेव ऑप्टिक्स पता है, हम लोग ने वेव ऑप्टिक्स पढ़ा है ना, तो वहां पे क्या बोला गया, वहां पे बोला गया कि इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, तुम्हारा डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन, याद है पोलराइजेशन, तो ये फिनोमिना तभी पॉसिबल है when light has a wave nature. So are only possible, only possible, possible when radiation, radiation बोले तो तुम्हारा लाइट, रेडिएशन बोले तो तुम्हारा लाइट हैज वेव नेचर। मतलब कहीं कहीं, कहीं कहीं कहानी ये हो रही थी कि भाई लाइट के पास पार्टिकल नेचर होगा तो ही प्रूफ हो पाएगा। जैसे ये वाली कहानी, scattering of electron is only possible when the radiation has particle nature. तो उसके पास पार्टिकल नेचर होना जरूरी है, अगर पार्टिकल नेचर नहीं हुआ तो स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रूफ नहीं हो पाएगा। बट स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है तो हो रहा है तो किसकी वजह से हो रहा है भाई? फोटोन के पार्टिकल नेचर की वजह से। अब इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन ये सब भी हो रहा था, ये किसकी वजह से हो रहा था भाई? जब हम कंसीडर करेंगे तुम्हारा जो रेडिएशन है, तुम्हारा जो वेव है वो क्या है? वेव है। मतलब तुम्हारा जो रेडिएशन है, तुम्हारा जो लाइट है वो एक वेव है। तो कहीं ना कहीं किसी सिचुएशन में तुम्हारा पार्टिकल नेचर डोमिनेंट हो रहा था, किसी सिचुएशन में तुम्हारा वेव नेचर डोमिनेंट हो रहा था। मतलब कहीं ना कहीं दोनों कहानी सही चल रही थी। ऐसा नहीं कि पार्टिकल नेचर पूरा गलत हो गया या फिर वेव नेचर पूरा गलत हो गया, ना ना ना, कहीं कहीं पार्टिकल नेचर सही हो रहा था, कहीं कहीं वेव नेचर सही हो रहा था। तो बाद में यह एक्सेप्ट किया गया कि भाई the radiation has the dual nature. तो ये कंक्लूजन से, ये सारे कंक्लूजन से एक्सेप्ट किया गया, ये जो कंक्लूजन है यहां से एक्सेप्ट किया गया कि radiation, radiation has dual nature. Radiation बोले तो अगेन लाइट, बहुत लोग को ऐसा रेडिएशन बोला तो याद नहीं आता कि वो लाइट की बात हो रही है। तो तुम्हारा जो लाइट है, तुम्हारा जो रेडिएशन है, उसके पास Dual नेचर है। कहीं कहीं भाई तुम्हारा वेव नेचर ट्रू होता है, कहीं कहीं उसका पार्टिकल नेचर ट्रू होता है। मतलब अगर जनरली देखने जाओ तो जब तुम क्वांटम में जाओगे, क्वांटम मतलब जब तुम फिजिक्स के क्वांटम डिपार्टमेंट में जाओगे, जब तुम लोग एकदम छोटे छोटे पार्टिकल की स्टडी करोगे, तो वहां पे तुम्हारा जो लाइट है वो काम करेगा एज अ पार्टिकल। वो कैसे काम करेगा? As a particle. But वहीं अगर तुम लोग जनरली बात करोगे, जब तुम लोग तुम्हारा न्यूटोनियन फिजिक्स में बात करोगे या फिर बड़े पैमाने पे बात करोगे, तो उसी जगह तुम्हारा जो लाइट है वो किसकी तरह बिहेव करेगा? वो बिहेव करेगा वेव की तरह। ओके, मतलब दोनों जगह उसका बिहेवियर अलग-अलग रहेगा। कहीं कहीं वो पार्टिकल की तरह बिहेव करेगा जब हम लोग क्वांटम की बात करेंगे, और जब हम लोग बड़े पैमाने में बात करेंगे तो वहां पे वो वेव की तरह बिहेव करेगा। क्लियर बात समझ में आ रहा है एवरीवन? तो ऐसा कंक्लूड किया गया कि भाई उसके पास दोनों नेचर होता है, तो दोनों नेचर वो एक्सेप्ट कर लिया गया, मतलब radiation has a dual nature. Okay, अब कहानी तो यहां तक ठीक है, ये तो ये तो ठीक है, कहानी यहां तक ठीक है। अब एक साइंटिस्ट आए इसके बाद, that is called as de Broglie. हम लोग जनरली उसको, उनको डी ब्रॉगली पढ़ते हैं, बट उसको डी ब्रॉय बोलते हैं। ओके, तो वो साइंटिस्ट आए, उन्होंने बोला ठीक है चलो मान लिया, एक्सेप्ट है, तुम लोग इतने साल से बोल रहा था कि light is a radiation, sorry light is a wave, मैंने वो मान लिया। अब तुम लोग बोला कि भाई light is made up of particle, मैंने वो भी मान लिया। तो अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये है कि भाई इतने साल से जो मैटर था, जो पार्टिकल से बना हुआ है, तो ऐसा भी बोला जा सकता है ना कि भाई matter is a wave. Okay, तो ये कहानी किसने दी? ये कहानी दी डी ब्रॉय ने। ओके, ये कहानी किसने दी? डी ब्रॉय ने दी। हम लोग पढ़ेंगे, ये लेक्चर में ना पॉसिबल हो गया तो नेक्स्ट लेक्चर में जरूर पढ़ेंगे। ओके, नेक्स्ट कहानी is your photo cell. Okay, तो what is photo cell? भाई photo cell is nothing but based on your photo electric effect. इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, हाँ photo electric effect. Photocell का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। ओके, अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भाई आ, देखने जाओ तो करंट प्रोड्यूस होता है। कैसे करंट प्रोड्यूस होता है देखो जरा। तो यहाँ पे एक सेटअप है, अगर तुम देखने जाओ तो एक बल्ब है, बल्ब मतलब एक ओवल शेप का ये लिया है, राउंड शेप का तुम्हारा क्वार्ट्स है या फिर मान लो ग्लास है, उसके अंदर एक तुम्हारा एमीटर प्लेट लगाया गया है। This is your emitter plate, मतलब तुम्हारा मेटेलिक प्लेट जिसके अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। और यहाँ पे एक कलेक्टर लगाया गया है which act as a anode. वो किसकी तरह काम करेगा? वो एनोड की तरह काम करेगा। ओके, और ये तुम्हारा जो एमीटर प्लेट है वो किसकी तरह काम करेगा? वो काम करेगा कैथोड की तरह। ओके, और बाद में यहाँ पे यहाँ पे भाई सर्किट लगाया गया, यहाँ पे तुम्हारा आ, ये है सेल है, और यहाँ पे एक माइक्रोमीटर लगाया गया। क्या लगाया गया? माइक्रोमीटर लगाया गया। अब ये कैसे काम करेगा भाई? इस मेटेलिक प्लेट पे हम लोग हाई एनर्जी, याद रखना ये हाई एनर्जी की बात हो रही है, high energy, high energy incident light देंगे। तो जब इंसिडेंट रेडिएशन आएगा इसके ऊपर, हाई एनर्जी इंसिडेंट रेडिएशन, तो इधर से यहां से यहां से भाई क्या निकलेंगे? इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, हाँ या ना? यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, बराबर। अब जैसे ही यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो ये जो एनोड है ये इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब करेगा, अट्रैक्ट करेगा, यस और नो? तो ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से निकल रहे हैं इस एमीटर प्लेट से, वो किसके पास जाएंगे? वो जाएंगे इस एनोड के पास, और यहां से भाई कहां फ्लो होंगे? इस माइक्रोमीटर में, और मुझको क्या मिलेगा? माइक्रोमीटर में वहां पे रीडिंग मिलेगा। हाँ, बहुत छोटा करंट रहेगा बट करंट रहेगा। ओके, इसका मतलब यह है कि भाई यहां पे इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो रहा है, इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो रहा है, इसका मतलब क्या प्रोड्यूस हो रहा है? Flow of charge. Flow of charge मतलब करंट, करंट मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो यहां पे ऐसा देखा गया कि भाई तुम्हारा जो रेडिएशन एनर्जी है, रेडिएशन एनर्जी है वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें? तुम्हारे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। अभी सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, क्या ये सोलार सेल है? क्योंकि सोलार सेल भी तो ऐसे ही काम करता है भाई। सोलार सेल क्या करता है? तुम्हारा रेडिएशन एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। The answer is no, the answer is no, it is not a solar cell, it is not a solar cell, याद रखना। कारण यह है कि यहां पे इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं सरफेस से। ओके, यहां पे ये सरफेस है, इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं ड्यू टू रेडिएशन। तो जब रेडिएशन आ रहा है तो इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं। सोलार सेल में ऐसा नहीं होता। सोलार सेल में जब हम पढ़ेंगे, सेमीकंडक्टर हम पढ़ेंगे, तो वहां पे हम देखेंगे भाई जब उसके ऊपर लाइट एनर्जी आती है तो लाइट एनर्जी की वजह से वहां पे जो इलेक्ट्रॉन और होल्स के पेयर हैं वो ब्रेक होते हैं, वहां पे कोई एमिशन नहीं होता, वहां पे इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलते। तो it is not same as solar cell, याद रखना। भले यहां पे रेडिएशन एनर्जी कन्वर्ट हो रहा है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, but it is not a solar cell, याद रखना, it is not a solar cell. ये काम करता है तुम्हारे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे, तुम्हारा जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है उस पे काम करता है। सेकंड चीज, यहां पे जो रेडिएशन एनर्जी है ये बहुत हाई एनर्जी वाली चाहिए। यूवी हो गया तुम्हारा, गामा हो गया, एक्सरे हो गया, हाई एनर्जी। विजिबल लाइट भी चल जाता है, बट विजिबल लाइट बहुत छोटे मोटे, मतलब बहुत कम मेटल के लिए चलता है। हाई मेटल अगर तुम लोग बहुत स्टेबल मेटल देखने जाओ तो उसके लिए तुमको हाई एनर्जी का ही रिक्वायरमेंट है। ओके, तुम्हारा विजिबल लाइट अगर इसके ऊपर मारोगे तो हो सकता है इलेक्ट्रॉन इसमें से ना निकले, क्योंकि विजिबल लाइट के पास उतनी ज्यादा एनर्जी नहीं होती। हाँ, बट यूवी, एक्सरे, गामा, तो उसमें बहुत एनर्जी होती है तो वो इलेक्ट्रॉन को निकाल देता है। बट तुम्हारा जो सोलार सेल है जनरली वो काम करता है तुम्हारे विजिबल लाइट पे या सुनो तुम्हारा एनर्जी पे। ओके, वहां पे भी यूवी काम चलता है, बट उतना ज्यादा एनर्जी उसको रिक्वायरमेंट नहीं होती जितना एनर्जी यहां पे रिक्वायरमेंट है ऐसा। और वहां पे कोई इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होता, यहां पे इलेक्ट्रॉन का एमिशन होता है, याद रखना। इसलिए ये सोलार सेल नहीं है, it is a photo electric cell, इसलिए इसको बोला जाता है फोटो सेल या फिर photo electric cell. Clear? Photo electric कर देते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक, क्योंकि तुम्हारे बुक में अगर हम लोग देखने जाए तो फोटो इलेक्ट्रिक है, फोटो सेल ही दिया है, फोटो इलेक्ट्रिक भी बोला जाता है, फोटो इलेक्ट्रिक सेल भी बोला जाता है इसको, फोटो इलेक्ट्रिक सेल। क्लियर बात में आ गया? तो ये क्या करता है, रेडिएशन एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बहुत छोटे पैमाने में। कहां इस्तेमाल होता है ये? ये तो जनरली इस्तेमाल होता है ना सेंसर्स में। जनरली कहां इस्तेमाल होता है ये? सेंसर्स में इस्तेमाल होता है। ओके, मतलब मान लो कि जैसे तुम्हारा कैथोड है और एनोड है, अब ये कैथोड और एनोड के बीच में कोई पार्टिकल आ गया, कोई पार्टिकल आ गया या फिर कोई ऑब्जेक्ट आ गया या फिर कोई रुकावट आ गया, तो क्या होगा भाई, जैसी रुकावट आ गया या फिर मान लो तुम्हारा जो लाइट गिर रहा है इस प्लेट के ऊपर, ये लाइट गिर रहा है, इसके बीच में कोई रुकावट आ गया, ऐसा कोई ऑब्जेक्ट आ गया, तो अब इसके ऊपर लाइट नहीं गिरेगा। अब इसके ऊपर लाइट नहीं गिरेगा तो यहां से इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे तो यहां पे करंट नहीं मिलेगा। अब जैसे ही यहां पे करंट नहीं मिलेगा, फटाक से सेंसर को पता चल जाएगा कि भाई यहां पे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन बंद हुआ, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन बंद हुआ, इसका मतलब इंसिडेंट लाइट बंद हुआ, इंसिडेंट लाइट बंद हुआ मतलब बीच में कोई ऑब्स्टिकल आया है। ओके, तो इसको सेंसर की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। फिर इसको स्विच की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। स्विच बोले तो भाई तुम्हारा आ, स्ट्रीट लाइट का जो बल्ब होता है ना, उसको बंद चालू करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो जनरली तुम्हारा जो सन है वो यूवी रेज भी छोड़ता है, या सोनो। अब यूवी रेज इसके ऊपर गिर रहे हैं तो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, मतलब यहाँ पे एमीटर में करंट दिख रहा है। तब तक सेंसर को लगेगा भाई दिन है, जब तक लाइट गिर रहा है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तब तक दिन है। अब मान लो शाम हो गया, शाम हो गया तो लाइट गिरना बंद हो जाएगा। अब जैसी लाइट गिरना बंद हो जाएगा तो जाहिर सी बात है लाइट गिरना जैसी ही बंद होगा वैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलना बंद होगा। जैसे इलेक्ट्रॉन का एमिशन बंद हो जाएगा, एमीटर में करंट बंद हो जाएगा। जैसे ही एमीटर में करंट बंद हो जाएगा, सेंसर को पता चल जाएगा भाई कि अब इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं इंसिडेंट लाइट नहीं आ रहा है, इंसिडेंट लाइट नहीं आ रहा मतलब शाम हो गया है, मतलब अब लाइट चालू करना पड़ेगा। तो तुम क्या करते हो, सेंसर कमांड देता है कि भाई लाइट चालू कर दो, तो लाइट चालू हो जाता है। यस नो तुम्हारा, यस और नो बात में आ रहा? तो इसको बहुत जगह एज अ सेंसर भी इस्तेमाल करते हैं, इसको ट्रैफिक लाइट के सेंसर के लिए भी काम किया जाता है, यूज करते हैं इसको। ओके, अलार्म के लिए यूज किया जाता है इसको, बहुत ज्यादा प्रिंसिपल है इसका। यस और नो बात समझ में आ रही है एवरीवन? समझ में आया? फोटोसेल किस पे काम करता है भाई? It work on the principle of the photo electric effect, photo electric effect पे काम करता है। रेडिएशन एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को। कौन सी एनर्जी ज्यादा करके प्रिफरेबल होती है? High energy. Okay, कहां कहां काम आता है तुम्हारा? अलार्म में, सेंसर में, स्विचिंग में, ट्रैफिक लाइट्स में, ट्रैफिक सिग्नल्स के सेंसर में काम आता है, यस और नो? ओके, कैसे कम काम करता है भाई? हाई एनर्जी प्लेट के ऊपर गिरते हैं, वहां से इलेक्ट्रॉन बाहर आता है, एनोड पे आता है, एनोड अब्सॉर्ब करता है, करंट फ्लो होता है और यहां पे तुमको रीडिंग मिलता है। बात में आ रहा है? It is not same as your solar cell. Solar cell की कहानी अलग है, फोटो सेल की कहानी अलग है, याद रखना। ओके, यहां पे इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो रहा है, वहां पे कोई भी इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होता है। बात समझ में आ गई एवरीवन? कहानी समझ में आया? आज की जो भी डिस्कशन समझ में आई, फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन समझ में आया? ओके भाई, फोटोन क्या होता है समझ में आ गया, फोटो सेल क्या होता है, कैसे डुअल नेचर बनते हैं समझ में आ गया। चलो, तो ये डुअल नेचर ऑफ वेव हुआ, मतलब sorry dual nature of radiation हुआ, मतलब हम लोग ने लाइट को दो नेचर दिया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे पार्टिकल, मतलब हमने पार्टिकल को भी दो नेचर दिया, जो हमारा पार्टिकल है उसको भी हमने दो नेचर दिया, याद रखना। एक नेचर दिया कौन सा भाई, एक नेचर दिया हमने उसको पार्टिकल वाला, जो हम लोग पहले से मान रहे हैं भाई पार्टिकल इज अ पार्टिकल। अब हम ऐसा बोलेंगे this particle is made up of wave, उसका डिस्कशन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। क्लियर? बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? चलो, सो अगर वीडियो यहां तक देखा है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर फर्स्ट टाइम आओ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और तुम लोग का एग्जाम आ रहा है तो बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करो। ओके, टेंशन मत लो, हम लोग खत्म कर देंगे ऑलमोस्ट दिसंबर तक या फिर दिसंबर 15 तक हमारा सारा सिलेबस खत्म कर देंगे, हम लोग ट्राई करेंगे। ओके, चलो तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much everyone.